आने वाले समय में India मिनिमम वेज से शिफ्ट हो सकता है Living Wage के ऊपर। क्या है ये Living Wage, मिनिमम वेज से कैसे डिफरेंस है और इस सब पूरे न्यूज़ के पीछे क्या कुछ सिनेरियो है, क्या फ़ायदेमंद होगा इसमें और क्या नुकसानदायक होगा, सब कुछ इसमें हम चर्चा करेंगे। एग्जाम के लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई सारी चीज़ें आपको समझने को मिलेंगी। हेलो, मेरा नाम है Chandrahas, Study Smart में आपका स्वागत है। तो अगर हम बात करें ईटी इकोनॉमिक्स टाइम्स रिपोर्ट की, तो इसमें यह बताया गया है कि India अपना जो पूरा ये स्ट्रक्चर है मिनिमम वेज का, जिस पे अभी India काम कर रहा है, उसे चेंज करने वाला है और अब Living Wage फ्रेमवर्क के ऊपर काम हो रहा है और जिसे कहा जा रहा है कि 2025 तक आ जाएगा अगर सब कुछ सही तरीके से काम करता रहा तो। तो इसके लिए India ने आईएलओ को संपर्क किया है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जो 1919 में फॉर्म हुआ था और भारत इसका फाउंडिंग मेंबर था। तो उससे संपर्क किया गया है ताकि ये जो Living Wage है, ये कॉन्सेप्ट किसका है, आईएलओ का ही है, तो इसके ऊपर जो फ्रेमवर्क है वो सही तरीके से बन सके और जितनी चीज़ें India के लिहाज से इंपॉर्टेंट हो सारी चीज़ें इसमें कवर हो सकें। तो उसी के लिए कैसे कैलकुलेट किया जाएगा India के पर्सपेक्टिव से आईएलओ से संपर्क किया गया, ऐसा रिपोर्ट में कहा गया है। ऑफिशियली ऐसा अभी तक कुछ जारी नहीं किया गया है सरकार की तरफ से। वैसे अभी तो चुनाव हो रहे हैं तो ऐसी चीज़ें अभी तो अब बाहर आना थोड़ा मुश्किल है। तो ये जो पूरा सिनेरियो चेंज होने वाला है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के Living Wage फ्रेमवर्क से, इसमें क्या बदलाव होगा इसके लिए हमको समझना पड़ेगा कि मिनिमम वेज और Living Wage में आखिर डिफरेंस क्या है, दोनों किन चीज़ों के बारे में बात करते हैं। तो अकॉर्डिंग टू आईएलओ, ये दोनों डेफिनेशन आईएलओ के द्वारा ही इशू करी गई हैं। तो मिनिमम वेज क्या है, तो आईएलओ डिफाइन करता है मिनिमम वेज को कि वो minimum amount of remuneration that employer is required to pay wage earners for the work performed during a given period which cannot be reduced by collective agreement or individual contract। कि मतलब वो मिनिमम अमाउंट रिम्यूनरेशन का जो कि एम्प्लॉयर, मतलब जिसने किसी कर्मचारी को काम पे रखा है, वो अपने उस वेज अर्नर मतलब जो कर्मचारी है, श्रमिक है, उसको दे रहा है उस गिवन पीरियड के लिए जिसमें वो काम कर रहा है। और इसमें एक बात और बताई जाती है कि इसमें इस मिनिमम वेज को किसी तरह के एग्रीमेंट, चाहे वो कलेक्टिव एग्रीमेंट हो, जैसा हो ना कि, अ, एम्प्लॉयज़ का जो यूनियन हो गया तो उससे बात करके और ये कह दिया गया कि मान लीजिए मिनिमम वेज फॉर एग्जांपल मैं ऐसे लेके चलूँ कि दस हज़ार है, तो उसे कह दिया गया कि कलेक्टिव एग्रीमेंट हो गया है हमारा यूनियन के साथ, अब हम केवल आठ हज़ार रुपये ही देंगे। तो ये नहीं किया जा सकता है मिनिमम वेज में, और ना ही इंडिविजुअल कोई कॉन्ट्रैक्ट करके इसको कम किया जा सकता है। तो मिनिमम वेज बात क्या करता है, मिनिमम वेज वो न्यूनतम सैलरी की बात करता है, ये न्यूनतम मजदूरी की बात करता है जिसके द्वारा एक व्यक्ति अपना जीवन यापन कर सके, मतलब मिनिमम उसको इतना पैसा मिले कि वो अपना घर चला सके, जो कमाई आ रही है उससे पेट भर सके और उसके सर पे छत हो और उसके बदन पे कपड़े हों। इसकी बात करता है मिनिमम वेज या फिर जो ये पूरा कॉन्सेप्ट है वो। तो India में मिनिमम वेज का सिस्टम अभी तक चल रहा है। इसका मतलब ये नहीं कि सबको मिनिमम वेज ही मिलेगा, ये एक बॉटम लाइन होती है कि इससे नीचे नहीं देना है किसी को, आप इससे ऊपर दे सकते हैं, इससे नीचे नहीं देना है।
फिर बात करते हैं हम Living Wage की, ये क्या है? तो Living Wage क्या है कि एक तरीके से ऐसे समझ सकते हैं कि मिनिमम वेज का एक अगला स्टेप है, जिसमें लिखा हुआ है the wage level necessary to afford a decent standard of living for workers and their families, taking into account country's circumstances and calculated for the work perform during normal hours. Same वही चीज़ कि अगर आपने किसी एम्प्लॉय को काम पे रखा है तो जो काम कर रहा है उसके उस काम के अनुसार आप उसको मजदूरी, पैसा, सैलरी जो भी होगा वो देंगे। लेकिन आपको अब इस Living Wage के अनुसार ये ध्यान रखना है कि आपको इतना मिनिमम पैसा देना है कि वो एक स्टैंडर्ड लिविंग अपनी बना सके और अपनी और अपने फैमिली के लिए, मतलब इतना पैसा तो उसे मिले कि जिसमें वो कमा खा सके और सर पे छत तो सिर्फ इतना नहीं, बल्कि जो जैसे यहाँ पे देखिए लिखा Living Wage goes beyond the basic need of food and shelter to include transportation, health care, education, some saving. कि इसमें Living Wage में ट्रांसपोर्टेशन, हेल्थ केयर, एजुकेशन अपने बच्चों के लिए और कुछ सेविंग भी हो ताकि आने वाले किसी ख़राब समय के लिए उनके पास पैसे रहें, उसके लिए कुछ सेविंग भी को ध्यान में रख करके Living Wage को डिज़ाइन किया जाता है। तो ये है क्या Living Wage, मिनिमम वेज का अगला स्टेप है जिसमें पूरी तरीके से ध्यान रखना होता है। तो सिंपल सी बात है, इतनी बात तो आप समझ रहे होंगे। मिनिमम वेज जो है और Living Wage की अगर हम बात करें कि कौन किसमें, अगर हम बात करें कौन ऊपर है तो Living Wage में सैलरी ज़्यादा मिलेगी। मतलब अगर कोई, अगर दोनों को लागू किया जाए तो मिनिमम वेज अगर आपका दस हज़ार होगा तो एक ऐसे कंपेरेटिव अगर मैं बात करूँ तो ये कम से कम पंद्रह हज़ार होगा, है ना, बाकी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए। तो Living Wage ज़्यादा हो क्योंकि वो स्टैंडर्ड लाइफ को डिफाइन कर रहा है यहाँ पे वर्कर की। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि मिनिमम वेज जो India में है वो कैसे कैलकुलेट होता है, किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है, तो पहली बात तो आपको समझ के रखना है कि अपना देश भारत एक बहुत बड़ा, बहुत ज़्यादा जनसंख्या वाला और बहुत ज़्यादा विविधता वाला देश है। बाकी देशों की तरह नहीं कि छोटा देश है, कम जनसंख्या है और लगभग सब लोग एक ही तरह के चीज़ों में इन्वॉल्व हैं, एक ही तरह का टेरेन है, एक ही तरह का ज्योग्राफी है। तो भारत के लिहाज से अगर मिनिमम वेज की भी बात करी जाती है तो इसको बहुत सोच समझ के डिज़ाइन करना पड़ता है। इसलिए लिखा है India का जो मिनिमम वेज है ये isn't a one size fits all वाले क्राइटेरिया में नहीं है कि एक साइज तो सबको फिट हो जाए। तो किसके के ऊपर डिपेंड करता है, एक तो स्टेट के ऊपर। मिनिमम वेज जब कैलकुलेट करते हैं कौन से स्टेट के लिए कैलकुलेट करें, development level within the state, कि उस स्टेट में आप कौन से शहर में हैं। भाई हर एक स्टेट में अलग-अलग शहर के अलग-अलग डेवलपमेंट, जैसे अगर मैं बात करूं कि अगर कोई नोएडा या गाजियाबाद में रह रहा है यूपी में, तो अगर वो यहाँ पे पचास हज़ार भी कमाए तो भी वो सिर्फ घर खर्चा चल रहा है ऐसे वाले कंडीशन रहेगा अगर वो स्टैंडर्ड लिविंग को बिताए तो। लेकिन अगर यही जो कोई व्यक्ति किसी छोटे शहर में रह रहा हो, मतलब इनसे थोड़ा छोटे शहर में कोई रह रहा हो, मान लीजिए कोई इलाहाबाद या प्रयागराज या और वाराणसी में ऐसे रह रहा हो, तो वहाँ पे अगर कोई पचास हज़ार रुपये कमाए तो बहुत ही ज़्यादा पैसा हो जाएगा, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। वहाँ पे इंडस्ट्री का लेवल क्या है, ऑक्यूपेशन लेवल क्या है और स्किल लेवल क्या है इंडिविजुअल वर्कर की, कि भाई जो वर्कर है उसके अंदर क्या स्किल सेट है। इन सारे फैक्टर्स और भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, मैं आपको मोटा-मोटा बता रहा हूँ, इनको ध्यान में रख करके मिनिमम वेज डिसाइड किया जाता है। तो India का जो मिनिमम वेज सिस्टम है इसके लिए बात करिए क्या है, एक लेबरिंथ है, मतलब बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सिस्टम है। इसमें दो हज़ार वेरिएशंस हैं फॉर अनस्किल्ड वर्कर्स के लिए और चार सौ कैटेगरीज हैं of employment of each with its own daily minimum wage.
तो बहुत ही कॉम्प्लेक्स सिस्टम है मिनिमम वेज का। हर एक इंडस्ट्री के हर एक स्किल सेट के लिए अलग मिनिमम वेज यहाँ पे डिसाइड किया गया है। भारत में वर्तमान में ये मिनिमम वेज सिस्टम काम कर रहा है। अगर हम आगे बात करें कि अगर Living Wage आ जाएगा भारत में, फॉर एग्जाम्पल अभी ये क्या है, Living Wage क्या है, एक वॉलंटरी ऐसा कह सकते हैं कि मतलब जो कंपनी अगर चाहे तो अपना सकती है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर भारत सरकार इसे 2025 या उसके बाद लाती है या फिर उसे लागू करती है, इन्फोर्स करती है, तो मैंडेटरी कर देगी, तो बेनिफिट क्या-क्या हो सकते हैं। इसीलिए अभी लागू नहीं किया गया है, अभी इस पर कुछ बातें आई नहीं हैं। पोटेंशियल बेनिफिट की बात करें, पहली चीज़ तो इंप्रूव्ड वर्कर वेलबींग, कि जो वर्कर होगा उनकी वेलबींग इंप्रूव्ड होगी। जाहिर सी बात है, इसमें हम decent life, decent standard life की बात करेंगे वर्कर की, तो उससे उसकी जो पूरी लाइफ है वो इम्प्रूव होगी, उसकी फैमिली के बारे में भी सोचेंगे, सिर्फ इंडिविजुअल वर्कर के बारे में नहीं। और इसका जो इफेक्ट होगा प्रोडक्टिविटी पे पड़ेगा। भाई वर्कर अगर सही तरीके से सिक्योरिटी महसूस करेगा कि उसको सिर्फ इतना ही पैसा नहीं मिल रहा है कि उसका केवल घर चल जाए, बल्कि उसको इतना पैसा मिल रहा है कि वो एक अच्छा जीवन बिता सके वो और उसका परिवार, तो वो खुशी-खुशी काम करेगा। तो ये देखा गया है कि प्रोडक्टिविटी ऐसे केस में बढ़ती ही है, है ना। और लिखा हुआ है बूस्टेड डोमेस्टिक डिमांड। अब सिंपल सी बात है, अगर लोगों की जेब में पैसा ज़्यादा आएगा तो डिमांड भी क्या होगी, ज़्यादा बढ़ेगी। भाई अगर कोई दस हज़ार रुपये कमा रहा है तो वो कुल मिला करके जो भी पैसा कमा रहा है केवल अपने बेसिक जीवन के लिए बिता पा रहा है, खाना मिल जा रहा है, सर पे छत मिल जा रही है, रेंट चला जा रहा है, बच्चों की बेसिक एजुकेशन हो जा रही है। अगर उसके पास ज़्यादा पैसे होंगे तो सिंपल सी बात है, बाकी चीज़ों में भी खर्च करने को इंसान सोचेगा ही। फिर लिखा है रिड्यूस्ड सोशल बर्डन, ये किसके लिए है, गवर्नमेंट के लिए, कि जैसे गवर्नमेंट को भी अभी सोचना पड़ता है कि जो, अ, ऐसे कह सकते हैं कि जो poverty income, poverty below poverty वाले जो पर्सनस हैं या फिर जो एक्सट्रीम पॉवर्टी में पर्सनस हैं, उनके लिए बहुत सारी स्कीम्स होती हैं, मिडिल क्लास के लिए भी स्कीम्स होती हैं। तो ऐसे में अगर लोगों के जेब में प्राइवेट नौकरी करते हुए भी ठीक-ठाक पैसा जाएगा तो गवर्नमेंट के ऊपर भी ये बर्डन थोड़ा कम होगा, सोशल बर्डन ये कम होगा कि अपने लोगों के जीवन को और आगे बढ़ाने के लिए हमें और क्या-क्या करना पड़ेगा। ठीक है, इंक्रीज्ड वर्कर बार्गेनिंग पावर, कि भाई जब Living Wage की बात होगी तो वर्कर बार्गेनिंग पावर भी क्या होगी, बढ़ेगी। मतलब ऐसा होगा कि अगर कोई नहीं देगा, मान लीजिए आप कहीं काम करने जा रहे हो, वो कह रहे हैं कि नहीं नहीं हम तो इतना ही देंगे, और वहाँ पे लागू हो चुका है Living Wage, तो आप अपना अच्छे तरह आपका जो स्किल सेट है उसके अनुसार आप बार्गेन कर पाएंगे। आपको पता है कि इससे कम तो मुझे पैसा मिलेगा नहीं, उस पर आप अच्छे से बार्गेन कर पाएंगे। ये सेम बात आपकी कंपनी के ऊपर भी लागू होती है कि उसे भी पता है कि हम इतना पैसा देंगे तो उसके लिए भी ऐसा नहीं किसी को भी रख लो, तो उसके पता है इतना पैसा कम से कम हमें देना ही है, तो वो भी अच्छे तरीके से बार्गेन कर पाएगी किस स्किल सेट के पर्सनस की ज़रूरत है। तो ये इसके क्या है, कुछ पोटेंशियल बेनिफिट्स हैं। और जैसा होता है बेनिफिट के साथ चैलेंजेस और नुकसान भी होते हैं। तो इसके कुछ चैलेंजेस की बात हम करते हैं जो अभी से दिख रहे हैं, जब लागू होगा तब क्या चैलेंजेस होंगे वो तो रियल लाइफ में फेस करने को मिलेगा। अभी से क्या दिख सकते हैं, जैसे कुछ बिजनेसेस हैं उसमें भी जो स्मॉल या मीडियम साइज के बिजनेस एंटरप्राइजेज हैं उनके लिए नुकसानदायक हो सकता है, क्योंकि ऐसा Living Wage आने की वजह से जो लेबर कॉस्ट है वो बढ़ जाएगा। अब भाई बड़ी कंपनियों के लिए कोई बहुत ज़्यादा चिंता की बात नहीं होगी, खैर चिंता की बात उनके लिए भी होती है लेकिन उतनी नहीं होगी कि उनका बिजनेस ही बंद हो जाए। लेकिन एक जो स्मॉल या मीडियम साइज का एंटरप्राइज होगा उसको सेम ही लेवल पर अगर तौला जाएगा कि जितनी बड़ी कंपनियां हैं और जितनी छोटी कंपनियां सबको तोला जाएगा, तो उससे होगा क्या कि जो लेबर कॉस्ट है वो बढ़ने की वजह से उनका बिजनेस बंद हो सकता है या फिर बहुत ज़्यादा प्रभावित हो सकता है, जिसकी वजह से होगा क्या कि ऐसा भी हो सकता है कि हो सकता है किसी कंपनी में 50 लोग काम कर रहे हों, लेकिन इसकी वजह से उसे छटनी करनी पड़ जाए ताकि सब लोगों को सैलरी जो Living Wage वाले मिल सके और 50 की जगह फिर 35 ही लोग काम करें। हो सकता है ऐसा। ये एक इसके नुकसान में से एक है जो इकोनॉमिस्ट एक्सपर्ट बता रहे हैं। फिर लिखा हुआ है calculating a Living Wage can be complex. Bharat के लिए तो मैंने आपको बताया कि कॉम्प्लेक्स हो सकता है क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा विविधता है। As it needs to account for variation of cost of living across different regions and family types. भाई बहुत वेरिएशन है, कहीं पे आपको दस रुपये बीस रुपये में भारत के किसी स्टेट के किसी शहर में बीस रुपये में भरपेट खाना मिल जाएगा और कहीं बीस रुपये में आपको कुछ भी खाने को नहीं मिले, ऐसा भी हो सकता है। तो ये वेरिएशन को ध्यान में रखते हुए ये डिज़ाइन करने में भी बहुत कॉम्प्लेक्सिटी है और बहुत मुश्किल हो सकती है। फिर लिखा है ensuring that all employers comply with the new wage structure will be crucial for its success. और इन्फोर्समेंट भी इसका एक चैलेंजिंग टास्क है कि सब लोग इसको इन्फोर्स करें या लागू करें, क्योंकि जैसा मैंने बताया कि बहुत सारे लोगों के लिए मुश्किल भी पैदा कर सकता है, उनके बिजनेसेस में नुकसान हो सकते हैं। इस वजह से अभी भी जब मिनिमम वेज आपका चल रहा है तब भी ऐसी न्यूज़ सुनने में आती हैं कि जैसे मिनिमम वेज अगर सरकार ने रखा हुआ है तो लोग करते क्या हैं कि अपने जो वर्कर्स होते हैं उनको मिनिमम वेज जितना है उतना तो तनख्वाह दे दिया, उनके अकाउंट में डाल दिया, फिर उनसे कहते क्या हैं कि आप दो हज़ार या पाँच हज़ार रुपये जितना उनको, मान लीजिए एक एग्जाम्पल के तौर पे, मान लीजिए मिनिमम वेज पंद्रह हज़ार है किसी एक एम्प्लॉय के लिए किसी एक इंडस्ट्री में, है ना, क्योंकि ये एक one size one size fits all तो है नहीं, पंद्रह हज़ार है तो पंद्रह हज़ार उसके अकाउंट में तो डाल दिया, कंपनी ने दिखाने के लिए हमने पंद्रह हज़ार रुपये दिए हैं, लेकिन कंपनी क्या कहती है कि इसमें से पाँच हज़ार रुपये आप एटीएम से निकाल करके लाके हमें फिर से देंगे, क्योंकि आपकी सैलरी एक्चुअल कितनी है, दस हज़ार ही है। लेकिन चूंकि कंपनी को मिनिमम वेज फॉलो करना है तो दिखाते रहे कि पंद्रह हज़ार दे रहे हैं, लेकिन पाँच हज़ार वो वापस भी ले ले रहे हैं कैश के फॉर्म में अपने एम्प्लॉयज़ से। और ये बहुत होता है, और जिन लोगों को भरोसा नहीं होता, किसी भी आप प्राइवेट स्कूल छोटे शहर के चले जाइएगा, वहाँ के टीचरों में भी आपको ये देखने को मिल जाएगा। मैं फैक्ट्री वगैरह की तो बात ही नहीं कर रहा, तो ये होता है। तो ये चैलेंजेस यहाँ पर भी आने वाले हैं। तो ये है Living Wage आने वाले समय में अगर लागू होता है तो जैसा बताया गया कि इसके बहुत फ़ायदे होंगे और नो डाउट इससे जो वर्कर्स होंगे उनकी लाइफ चेंज हो जाएगी, और इसके साथ बहुत सारे चैलेंजेस भी होंगे जिनको ध्यान में रखना पड़ेगा। हर एक समस्या का समाधान होता ही होता है। बाकी आपको ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। अगर आपको नहीं पता था Living Wage जैसा टर्म बहुत सारे बच्चों को के लिए नया होगा तो आपको समझ में आया होगा, और मिनिमम वेज से कैसे डिफरेंस है भी समझ में आ गया होगा। बाकी इसको लेकर के जब ऑफिशियल न्यूज आती है कि India का क्या स्टांस और क्या फ्रेमवर्क है तो आपको पता चलेगा ही, मैं आपको वीडियो बना के बताऊंगा। तो बाकी इस तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, सभी लोगों को बाय।